मम्मा मम्मा, रात के दस बज गए हैं, चलो चल के सोते हैं। अरे, पता नहीं ये रिमोट कहाँ गया। स्वीटी बेटा, जानती हो क्या रिमोट कहाँ पे है? रिमोट? इतनी रात गए आप टीवी देखेंगी? ओ अच्छा आपका फेवरेट सीरियल अनुपमा। जो इंसान रात को नौ बजे सो जाती थी, वो अब अनुपमा के लिए साढ़े दस बजे तक जगती हैं। चुप कर, ज़्यादा दादी अम्मा मत बन। चल रहने दे, मुझे रिमोट मिल गया। ये क्या छोटी, तूने टीवी क्यों बंद किया? दीदी, आप इतनी रात गए, इतना हल्ला कर रही हो, मेरी नींद डिस्टर्ब हो रही है। और अगर आपको अनुपमा देखना है तो वॉल्यूम कम करके देखो, अब मेरी नींद डिस्टर्ब नहीं होनी चाहिए। मौसी मौसी, आप भी तो अनुपमा देखती थी, अब आप नहीं देखती क्या? अरे बेटा, वो क्या है ना, पहले जब काव्या का खुलासा नहीं हुआ था, उससे पहले ही अनुपमा अच्छा आता था। अब तो वनराज के ऊपर रोल ही ख़त्म कर दिया, सिर्फ अनुपमा को ही दिखाता है, तो इसलिए बहुत बोरिंग आता है। और वैसे भी ये सीरियल वनराज की वजह से तो चलता था। अच्छा, ये सीरियल ना अनुपमा की वजह से चलता है। अनुपमा पहले इतना अच्छा नहीं आता था, अब ज़्यादा अच्छा आता है जब से अनुज आया है। और नहीं तो क्या, कई लोग तो मुझे लगता है ये अनुपमा अनुज की वजह से देखते हैं, अनुपमा का तो कोई रोल ही नहीं है। ओ, मेरा कहने का ये मतलब नहीं था, अनुपमा का ही ज़्यादा अच्छा लगता है। वनराज, वनराज की ना सेल्फी से देखती है तो है तू भी। अरे तो वही चीज़, वही तो इंटरेस्टिंग रहता है वनराज का ईगो, एटीट्यूड। नहीं, अनुपमा ही ज़्यादा अच्छी है। वनराज, अनुपमा, वनराज। अरे बस करो आप दोनों। हाँ हाँ ठीक है, अब मुझे अनुपमा देखने दो।
फिर ये ससुराल मायका बन गया। वो मायका छोड़ते वक्त इतना रोना नहीं आ रहा था जितना ये मायका छोड़ते वक्त।
अरे क्या हो जाइए, आप रो क्यों रही हो? <laughs> यहाँ पे जब एक लड़की अपने ससुराल जाती है तो उससे सिर्फ उसके माँ बाप का साथ छूटता है। यहाँ पे अनुपमा तो बा बापूजी और उसके बच्चे सबको छोड़ के जा रही है। <laughs> दीदी, इतना तो आप अपनी विदाई में नहीं रोई होंगी जितना आप मान की विदाई में रो रही हो। अरे लेकिन अच्छा अच्छा ठीक है, आपका ये फेवरेट सीरियल है, आपको ये देखना, आप देखो। चल स्वीटी, हम लोग चल के सोते हैं। वैसे भी अनुपमा अपनी खुशी से अनुज से शादी कर रही है, किसी ने उसे कहा था क्या शादी करने? मुझे इनसे क्या, मैं तो अपना सीरियल देखूंगी।
पहले कड़वा रस ही चखाए।
अरे देखो, इन लोगों के चक्कर में मेरा कितना सारा सीरियल छूट गया।
हाँ, मम्मा। अरे मम्मा कहाँ पे है? जाके देखूँ। ये क्या मम्मा, आप यहाँ पे सो रही हो, वो भी लाइट वाइट जला के। मम्मा उठो। हाँ, लगता है बेटा टीवी देखते देखते मेरी आँख लग गई। अरे टाइम क्या हो रहा है? ये क्या इतना लेट हो गया, अभी तो मैंने घर का कुछ काम भी नहीं किया है। वही तो मम्मी, आपके वजह से मैं स्कूल भी नहीं जा पाई। अरे तू चुप कर, अभी मैं जल्दी जल्दी जाऊँ और काम करूँ। एक मिनट, अभी तो अनुपमा का रिपीट टेलीकास्ट आएगा। बेटा मैं पहले अनुपमा देख लूँ, फिर घर का काम कर दूँगी। नहीं मम्मी, मुझे बहुत ज़ोरों की भूख लग रही है, मुझे ब्रेकफास्ट चाहिए। अरे बेटा बस थोड़ा सा अनुपमा देख लो, बस लास्ट सीन देखना है। नहीं मम्मी, मुझे भूख लग रही है। अच्छा रुक, बनाती हूँ, कोई चैन से टीवी भी नहीं देखने देता। ये वनराज खुद को समझता क्या है? अनुपमा बेचारी सीधी सादी भोली प्यारी, अक्ल की मारी, अच्छा उसे अनुज मिल गया। अरे मम्मी ये क्या बड़बड़ा रही हैं? ये मान की शादी में जो वनराज अच्छा बनने का नाटक कर रहा है ना, मैं हंड्रेड परसेंट बता सकती हूँ, ये सिर्फ ड्रामा है, ड्रामा। वनराज किसी भी हाल पे सुधर ही नहीं सकता। अरे मम्मी दूध उबल के गिर जाएगा। हाँ हाँ ए, एक एक मिनट, बंद कर दी गैस। थोड़ा सा दूध गिर भी गया। ये सब तेरी वजह से हुआ है। अच्छा खासा मुझे अनुपमा देखने देती तो मैं ध्यान लगा खाना पका पाती, अब मैं पूरा ध्यान अनुपमा में लगा है। दीदी इसमें स्वीटी की कोई गलती नहीं है, गलती आपकी है। आप ही दिन भर अनुपमा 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 सोचती रहती हो। आपको ये सीरियल इतना अच्छा क्यों लगता है? देखो ना, सीरियल तो एक है, लेकिन कहा नाम इसमें अनेक है। जैसे दादी की शादी, मान की शादी, सौतन बनी सहेली, मतलब इतने सारे टॉपिक्स। और नहीं तो क्या, तुझे नहीं पता क्या मान की शादी कितने लोग की इंस्पिरेशन है। मैं भी कभी कभी सोचती हूँ कि दूसरी शादी कर लूँ। क्या? अरे जीजू वनराज साथ के जैसे थोड़ी ना जो आप दूसरी शादी करने की बात कर रही हो। आ, नहीं नहीं, मेरा मतलब वो नहीं था। शाम के छः बजे। आज आपको आने में ना लेट कैसे हो गया? अरे वो मेरे एक फ्रेंड का बर्थडे था तो वो पार्टी दे रहा था। अच्छा तो आपसे इतना नहीं हुआ कि एक बार फ़ोन करके बता दूँ? हाँ वो मुझे ध्यान नहीं आया कि मैं तुम्हें फ़ोन करके बता दूँ। वैसे भी तुम तो घर पे ही रहती हो ना। घर पे ही रहती हो? इससे तुम्हारा क्या मतलब है?
मर्द के हाथ में तो सिर्फ़ डिग्री होती है।
पर औरत के हाथ में चिमटा, बेलन, झाड़ू, दवाई की पर्ची, दूध का हिसाब, गोद में तीन बच्चे, कंधे पर सास ससुर और पति के तीन टाइम के खाने की ज़िम्मेदारी और पाँव में परंपरा की बेड़ियाँ होती।
अरे अनुपमा तुम्हारा इतना फेवरेट सीरियल है कि तुम्हें उसकी एक एक लाइन याद है। और नहीं तो क्या। और वैसे भी आपको भी मेरे साथ घर में काम में मदद करवानी चाहिए। अनुज कपाड़िया को देखो, अनुपमा का कितना ध्यान रखता है। अगर मैं ना रहूँ ना तो घर नहीं चल पाएगा। अच्छा, और अगर मैं ना रहूँ ना तो घर में एक रुपये भी नहीं आ पाएंगे। बस कीजिए आप दोनों। अगर चूल्हा माँ जलाती हैं तो चूल्हे को जला के रखने वाले पिता होते हैं। मम्मी पापा कह रहे हैं ना कि वो कॉल करना भूल गए, तो आप उन पर इतना भड़क क्यों रही हैं? और आपको ऐसे पापा को नहीं सुनाना चाहिए। और पापा, मम्मा पूरा दिन घर पे काम करती हैं, अगर आप मम्मी का थोड़ा हेल्प करवा दोगे तो उसमें आपका क्या जाएगा? देखो, आप दोनों अपनी अपनी जगह बहुत अहम रोल निभा रहे हो। दोस्तों, अगर आप मेरी बात से सहमत हैं तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।